भारतीय अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ रही है। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसे दस सबूत जिनसे साबित होता है कि bharat दुनिया की एक बेहद महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था बन चुका है। सबसे पहला सबूत है आठ कोर सेक्टर्स का उत्पादन आठ दशमलव दो प्रतिशत बढ़ा। आठ कोर सेक्टर्स में कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट और बिजली शामिल हैं। जून दो हज़ार तेईस में आठ कोर सेक्टर्स का उत्पादन आठ दशमलव दो प्रतिशत बढ़ा है। ये पिछले पांच महीने में सबसे ज्यादा है। इसके पिछले महीने में मई दो हज़ार तेईस में ग्रोथ रेट चार दशमलव तीन प्रतिशत थी। आई I P यानी औद्योगिक उत्पादन सूचकांक में आठों कोर सेक्टर्स की हिस्सेदारी चालीस दशमलव दो सात प्रतिशत है। जून में सबसे बड़ी छलांग इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत के साथ स्टील सेक्टर में देखने को मिली है। Indian economy की मजबूती का दूसरा बड़ा सबूत है एफ पी आई ने जुलाई दो हज़ार तेईस में bharat में किया पैंतालीस हजार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए का निवेश। bharat की आर्थिक नीतियों की वजह से देश में कारोबारी माहौल अच्छा हुआ है और पूंजी बाजार में देश के ही नहीं विदेश के निवेशकों की भी दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। मंदी की आहट के बीच भी एफ पी आई यानी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स भारतीय शेयर बाजार में दिल खोलकर पैसा लगा रहे हैं। जुलाई दो हज़ार तेईस में एफ पी आई ने भारतीय शेयर बाजारों में पैंतालीस हजार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए से भी ज्यादा का निवेश किया है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक bharat में पैसा लगाना सुरक्षित मान रहे हैं। यह निवेश इस बात का संकेत है कि एफ पी आई देश की मजबूत आर्थिक स्थिति, कंपनियों के बेहतर नतीजों और चीन की अर्थव्यवस्था के सामने चुनौतियों के बीच भारतीय बाजार में निवेश बढ़ा रहे हैं। यह लगातार तीसरा महीना है जब एफ पी आई का शेयर्स में निवेश का आंकड़ा चालीस हजार करोड़ रुपए को पार कर गया है। एफ पी आई ने मई में शेयर्स में तैंतालीस हजार आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए और जून में सैंतालीस हजार एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का निवेश किया था। डिपॉजिटरी के आंकड़ों से पता चला है कि इस साल अब तक शेयर बाजारों में एफ पी आई का निवेश एक दशमलव तीन छह लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। Indian economy के दम का तीसरा बड़ा सबूत है bharat के शेयर बाजार का दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा शेयर बाजार बनना। उनतीस मई का दिन भारतीय शेयर बाजार के लिए काफी अहम रहा। शेयर मार्केट में जारी तेजी के चलते भारतीय शेयर बाजार एक बार फिर दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट बन गया था। अडानी ग्रुप का मार्केट कैप ऊपर जाने और भारतीय बाजार में विदेशी निवेशकों की दिलचस्पी बढ़ने से bharat ने पांचवी रैंकिंग हासिल कर ली थी। इसके साथ ही भारतीय शेयर बाजार का मार्केट कैप तीन दशमलव तीन ट्रिलियन डॉलर यानी लगभग दो सौ बहत्तर लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया था।
अमेरिका चवालीस दशमलव पाँच चार लाख करोड़ डॉलर के साथ पहले स्थान पर, चीन दस दशमलव दो छह लाख करोड़ डॉलर के साथ दूसरे, जापान पाँच दशमलव छह आठ लाख करोड़ डॉलर के साथ तीसरे और हांगकांग पाँच दशमलव एक चार लाख करोड़ डॉलर के साथ चौथे स्थान पर रहा था। फ्रांस तीन दशमलव दो चार लाख करोड़ डॉलर के साथ एक पायदान फिसलकर छठे स्थान पर पहुंचता दिखाई दिया था। भारतीय अर्थव्यवस्था की चौथी खासियत रही है थोक महंगाई दर का आठ साल के निचले स्तर पर रहना। डब्ल्यू पी आई यानी होलसेल प्राइस इंडेक्स यानी थोक कीमतों पर आधारित महंगाई जून दो हज़ार तेईस में घटकर आठ साल के निचले स्तर माइनस फोर पॉइंट वन टू प्रतिशत पर आ गई। इससे पहले अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में यह दर minus three point eight one प्रतिशत थी। जून दो हज़ार तेईस लगातार तीसरा महीना था जब थोक मूल्य सूचकांक आधारित महंगाई दर शून्य से नीचे रही। पिछले कुछ महीनों में bharat की अर्थव्यवस्था की पांचवी खासियत रही है औद्योगिक उत्पादन की ग्रोथ रेट में बढ़ोतरी। आर्थिक मोर्चे पर बेहतरीन प्रदर्शन से मई महीने में आई I P यानी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की वृद्धि दर बढ़कर पांच दशमलव दो प्रतिशत पर पहुंच गई है। ये तीन महीने में सबसे ज्यादा है। सांख्यिकी मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़े के अनुसार इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन मई महीने में पांच दशमलव दो प्रतिशत बढ़ा है। इससे पहले महीने अप्रैल में औद्योगिक उत्पादन की विकास दर चार दशमलव दो प्रतिशत पर रही थी। Indian economy की छठी खास बात है देश में डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन में बढ़ोतरी होना। चालू वित्त वर्ष में रिफंड के बाद शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह पंद्रह दशमलव आठ सात प्रतिशत बढ़कर चार दशमलव सात पांच लाख करोड़ रुपए रहा। भारतीय अर्थव्यवस्था का सातवां अचीवमेंट है कि मई में जी एस टी कलेक्शन बारह प्रतिशत बढ़कर एक दशमलव छह एक लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया। ये पिछले वर्ष इसी महीने के जी एस टी कलेक्शन से बारह प्रतिशत ज्यादा है। जी एस टी कलेक्शन लगातार पंद्रहवें महीने एक दशमलव चार शून्य लाख करोड़ रुपए से ज्यादा रहा है। जी एस टी लागू होने के बाद से जी एस टी कलेक्शन छठी बार एक दशमलव पांच शून्य लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है। Indian economy की खासियतों में आठवें नंबर पर है देश में डीमैट खातों की संख्या में बढ़ोतरी होना। देश में डीमैट खातों की संख्या ग्यारह दशमलव आठ दो करोड़ के पार पहुंच गई है। शेयर बाजार में तेजी और म्यूचुअल फंड्स में निवेश करने वालों की संख्या में इजाफा होने के साथ ही डीमैट अकाउंट्स की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। ट्रेडिंग और शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक रूप में रखने के लिए ये खाते जरूरी होते हैं। डिपॉजिटरी फर्म N S D L और सी डी एस एल के आंकड़ों के मुताबिक मई दो हज़ार तेईस में बीस लाख दस हजार नए डीमैट खाते खोले गए, जो इस साल का सबसे ज्यादा है। भारतीय अर्थव्यवस्था के मजबूत होने का नौवां सबूत है bharat के विदेशी मुद्रा भंडार का रिकॉर्ड स्तर पर होना। देश का विदेशी मुद्रा भंडार लगभग छह सौ अरब डॉलर के आसपास बना हुआ है। देश का विदेशी मुद्रा भंडार दो हज़ार इक्कीस में दस सितंबर को छह सौ बयालीस दशमलव चार पाँच अरब डॉलर के ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया था। विदेशी मुद्रा भंडार ने पाँच जून दो हज़ार बीस को खत्म हुए हफ्ते में पहली बार पाँच सौ अरब डॉलर के स्तर को पार किया था। इससे पहले ये आठ सितंबर दो हज़ार सत्रह को पहली बार चार सौ अरब डॉलर का आंकड़ा पार कर गया था, जबकि यू पी ए शासनकाल के दौरान दो हज़ार चौदह में विदेशी मुद्रा भंडार तीन सौ ग्यारह अरब डॉलर के करीब था। और Indian economy के मजबूत होने का दसवां और सबसे बड़ा सबूत यह है कि bharat ब्रिटेन को पीछे छोड़कर दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। मार्च तिमाही में भारतीय अर्थव्यवस्था आठ सौ चौवन दशमलव सात अरब डॉलर रही है, जबकि ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था आठ सौ सोलह अरब डॉलर की थी। एक दशक पहले bharat सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में ग्यारहवें स्थान पर था, जबकि ब्रिटेन पांचवें स्थान पर था। लेकिन सितंबर दो हज़ार बाईस में bharat ने ब्रिटेन को पीछे छोड़ दिया। मौजूदा आर्थिक विकास दर के हिसाब से bharat दो हज़ार सत्ताईस में जर्मनी को पीछे छोड़ दुनिया की चौथी बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। वहीं दो हज़ार उनतीस में जापान को पीछे छोड़ दुनिया की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बन जाएगा।